लमस्टार मैं हूँ कुमार गजेंद्र जनपत्र ओंदा स्पॉट में आपका स्वागत है अमारे दूसे सोचल मेडिया प्लेट्फॉर्म पॉड़कास। कुमार गजेंद्र में आपका स्वागत है जहां आप हमें सुन सकते हैं दिली के मुक्रमस्चि अर्विंद केजर्डिवाल किसी भी तरीके से मनीच सिषोधिया की ज्यादा परवाद करने ही रहे हैं लेकिन मनीं शिसोदियां है आते ही वह ऐसे काम में लगे हैं जैसे अरविन्दी जी केजरिवाल के वही सब कुछ है बाद अर्विंद केजरिवाल के बाद पार्टी में वही सब कुछ है अलाकि पार्टी में उन्हें अर्विंद केजरिवाल जाता तबज्जो नहीं दे रहे लेकिन सिसोधिया एकदम से एक्टिव हो गए और वह इस तरीके से काम कर रहे हैं ज कि हम तो खड़ाओं रखके पूझ रहे हैं यानि कि केजरी वाल जो है जो आरोपी है सराब गोटाले का मास्टर माइंड है वो त्यहार जेल के अंदर बंद है और एक दूसरा मास्टर माइंड सराब गोटाले का जिस पे 338 करोड रुपे का हाई कोट कह चुका है मनी ट्रेल स केजरी वाल इतने ही महरवान होते या इतना ही मनीश्य सोधिया को चाहते तो पहले की तरह एक अप्लिकिशन लगवाएं और अदालत में एक दो लैटर साइन करने की आदे ले ले अदालत से और दे दे चुपके आप लैटर साइन करके कि भईया यह एल जी को स्प्रे अगर मुख्यमंत्री के कद का यह आदमी है तो इसको मुख्यमंत्री बनवा दे ना अरविंद केजरी वाल अब तो इस्तिपा दे लेकिन तेजरी वाल अपनी जगा से स्टस्य मस नहीं हुए है नहीं उन्होंने अभी तक किसी भी तरीके का कोई बयान तिहार जेल से ऐसा दिया है कि मनीश से सोधिया को कुछ बना दिया जाए भाईया अब वो देख यह गुप्चुप तरीके से सब कुछ चलना है उदर गोपाल राए बिलकुल सांती से जाके तिहार जेल में अर्विंद केजरी वाल से मिलाए और वह असल में गए इस बात के लिए थे के देख है कि नियम के मुताबिक मैं जंडा फेरा हूं इसके लिए आप समझे गोपाल राय तेहार जेल चले गए और मिलके आगे केजरी वाल से लेकिन केजरी वाल ने ना तो गोपाल राय को इस बात की इजाजत दी आप फेरा लीजिए जंडा उन्होंने साप का आगे वह आतिसी पहलाएं तो आतिसी पहलाएंगी आपको कोई मतलब नहीं है आप किस वात्य वरिष्ट है मैं आपको नहीं मानता हूं और ना उन्होंने ये कहा कि मनीज सिसोधिया सरकार या संगठन को चलाएं तो किसी तरीके की कोई भी स्टेटमेंट अर्विंद केजरी वाल की तरफ से नहीं आई है यानिकिजरी वाल जते मनीज सिसोधिया तेहारहिल से छूटे है जमयानत पर चूटे है सरको संगठन केजरी वाल की बोलती एकदम बंढ है एक सब्द अर्विंद केज़िवाल की मुह से नहीं निकला है मनीज सिसोधिया उदर मनीज सिसोधिया ने पायटी पर हावी होने में कोई कसर नहीं छोड़िये सरकार और संगठन दोनों पर उन्होंने अपना वर्चस्व कायम करना शुरू कर दिया है अब आप देखिए इसमें हम आपको थोड़ा सा कुछ सिल्सिले बार ढ़ंग से बता देते हैं मनीज सिसोधिया दिल्ली सरकार का हिस्सा नहीं बन सकेंगे क्योंकि वो कैबिनेट में सामिल नहीं हो पाईगे अब क्याबिनेट में आपने आपको बताया था अपनी पिछली वीडियो में के देखिए दिल्ली के अंदर सत्तर विधान सवाह हें उस इसाब से साथ कैबिनेट की सीट है साथ मिनिस्टर से Hier Il-, बनाये जा सकते क्वाव किसमें से 1 मिनिस्टर SCSE कोटे का, एक मिनिस्टर कोटे का, राजकुमारानद से हमल समाज किल्हार मनत्ति यह पहले ही अपने इसलिपा दे कर पार्टी छोड़ कर जा चुका है, कि अब ऐसे में मनीश से सोधिया को तो से बनाए नहीं जा सकता तो अगर मानली जिए मिनिस्टर बनाया जाए तो किसको खाली कराया जाएगा उसमें आतिसी मार लेनों या फिर सौरा भारदवाज में से किसी एक को इस्तिपा देना पड़ेगा और अगर इन दोनों से नहीं लिया तो केजरीवाल के निशाने पर आ चुके हैं अलाकि आज उन्होंने बड़ी केजरीवाल 40 सा पढ़ने की कोशिज के चत्रसाल स्टेडियम में लेकिन केजरीवाल के निशा बाहर नहीं आप हैं तो साथ कैबिनेट की जो सीट हैं वो साथों की साथों लगबग बुक हैं मनीश शिसोधिया के लिए कोई सीट नहीं है और नाहीं अर्विंद केजरीवाल ने अभी तक किसी तरीके कोई स्टेटमेंट जारी कि मनीश शिसोधिया 17 महीने बाद जेल से बाहर आए हैं सिसोधिया आमाद में पार्टी सरकार में सामिल तो नहीं हो पाएंगे लेकिन उसकी सलापर सरकार काम करें अब पार्टी के कहना है कि नेताओं का बाहर आने का सिलसला सुरू हो गया और मुक्चमंत्री अर्विंद केजवाली जल्दी जेल से बाहर आ जाए जो कि पॉसिवल नहीं है अब उनकी सला से ही अब डिल्ली की आमाद में पार्टी और सरुकार के मंत्रीों से कामकाज की जानकारी लेंगे और जरूरी निर्देश में देंगे कि दिल्ली विदान सभा चुणाव को देखते हुए वह प्रतीसप्ता सरकार के कामकाज़की समिक्षा करेंगे किस टैग से करेंगे गों तो बता दीजिए सत्रा महीने बाद जेल से बाहर आये हैं इसी मामले में मुक्यमंत्री अर्विंद केजी वाली भी जेल के अंदर बंद है सिसोधिया साइद आहम आदमी पार्टी की पूरी लीडर्शिप का जही कहना है कि यह पूरा मामला फर्जी है और जल्दी उन्हें न्याय मिलेगा लेकिन मामला असली है और न्याय जल्दी से नहीं मिलेगा भी केस चलेगे आपका कहना है कि नेताओं को का बाहर आने का सिलसला सुरू हो गया और मुख्यमंत्री अर्विन केजवाली भी जल्दी जेल से बाहर आएंगे जो बिल्कुल जूट है अब यहालात ऐसे हैं कि सिसोधिया फिर से दिल्ली कैबिनेट में सामिल नहीं हो सकते हैं क्योंकि इसके लिए मुख्यमंत्री को LG को पत्र लिखना होगा जानकारों का कहना है कि मगर जेल में होने के चलते हुए अदालत की वगएर अनुमत्ती के ऐसा कोई पत्र नहीं लिख सकते हैं ऐसे में सिसोधिया के सरकार में सामिल होने में समय लग सकता है तब तक समय ख़तम हो गाएगा बहराल सिसोधिया बाहर आने के बाद पार्टी के काम में जुड़ गए हैं दिल्ली विदानसवा चुनाव नजदिक आ रहा है पार्टी के दोनों बड़े नेता जेल में बंद थे तो संगटन और सरकार का काम सुष्ट हो गया था बहुत तेजी से चल रहा था उधर भारते सिसोधिया ने जणता पार्टी लगातार आमाद मीद पार्टीबर हमला बार आ है ऐसे में चुनाव को लेकर तैयारी एक चीरानी देरी से नहीं करने चाहिए पिसी बात को मनिद सिसोधिया चेल पर जे यिसे देखते हुए ओपर आमाद मीद पार्टी संगटन की अभए देंगे वैं अन योजनाव के समेर्वा करेंगे जो जनता है वैंन योजनाओं कर और किस तरह से बहतर काम किया जा सकता है इसके लिए मुख्र Karl masih को कि इसके लिये मंन्तρι को सला देंगे बता दे कि दिल्ली में यह यह पहले सकتे हैं परतु सोद्द के बीदिरिवाल का u यह सब्द मनीश्ट सदिया को लेके एक वाहर अभी तक नहीं आया घि और मनीश्ट रिश पैर्टि के अंदर कंपर रूटप पर चुकी है और अर्विंद केंफन नहीं चाहता कि मनीज सिसोधिया पाल्टी पर या संगठन पर या सरकार पर हादी है इसलिए अर्विंद केजिवाल अपने पैरों पर कुलारी को नहीं मारने वाले हैं बहुत तेज तर्रार वो एक चतुर व्यक्ति है जैसा कि प्रदान मंति नरेंद्र मोदी ने कहा तक चतुर चो निकाला जा चुका पार्टी से लेकिन मनीज सिसोधिया आज जिस तरी के से कोशी से कर रहे हैं स्कूलों में जा रहे हैं और शिक्षा मंत्री उनके पीछे पीछे चल रही है एक पॉइंट इसमें और भी था कि वो सरकार के जनता के जो काम है उन पर नज़र रखें कौन से सराब गोटाले एक साथ एक फिरी बाले इन पर नज़र रखेंगे जिसमें उतिहार जेल रहे हैं सड़के बनी नहीं डै नहीं यमना में बार आ तरस में नhouse नैदी नाले अस्पतालों का सत्यानास कर दिया गया है इसकूलों का सिक्षा का सत्यानास कर दिया गया है तो किस जनता के कामों की बात करते हैं आम आदमी पार्टी के लिए जनता ने उनको लोकसवा चुनाओं में ये बताया है कि आप पूरी तरीके से फेलें आप से ना हो पाई ये तो आपको हटा दो भारते जन्ता पार्टी को इसलिए उन्होंने जिता दिया दिल्ली विधान समा चुनाओं में भी आम अद्मिक पार्टी का सूप्रसाफ होने वाला है और कॉंग्रेस और भारते जन्ता पार्टी पहले की तरह दोनों तक्कर में रहें गोंगों अगर आपको ह हमारी खबर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें अमेंट्स बॉक्स में अपनी जरूर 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 लिखें इससे हमें बहुत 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 उर्जा मिलती है जैहिन जैबारें